मैं ममी को अभी प्रे किया मेरे पूरी फैमिली आ गई है और मासियां कह रही है कि डॉक्टर कह रहे हैं कि समझ में नहीं आ रहा है उस कंडिशन में नहीं है लंग्स काम नहीं कर रहे हैं पूरी बॉड़ी में कैंसर फैल चुका है जबान से बोलना नहीं चाहिए मैं होप रख सकते हैं जो इश्वर की मर्जी है वो हो ममी ये परमेश्वर इतना पेन मत दो ममी को इतना पेन मत दो आपकी इच्छा पूरी हो खुदा कान्ट सी हर लाइक दिस पूरे बॉड़ी में एकदम बलड के दब्बे हो जाते हैं वो हो गये हाथ पैर सूझ गये हैं पता नहीं क्या हो रहा है मालूम ने पूरे हाथ पेर उको पट्यां बांधी है और बलड पूरा पैर से जा रहा है बहुत नाजुक हालत है बहुत ही मैं डॉक्टर से मिल नहीं पाई हूँ, बट इलाज चालू है, मेडिसिन पर रखा है, पता नहीं किया है, को समझ में नहीं आ रहा है ममी ने भी आप से कुछ बात की है, कुछ कहा है, तो क्यों हमेशा से ममी आपको मोटिवेट करती थी ममी ने मेरा असली नाम पुकारा मुझे, मैंने बला ममी मासे ने बहुत बोला, नीरू आईए नीरू, तो नीरू ऐसे बोला, ममी ने, नहीं बोल पा रही है, बुरी हालत है, शीज नॉट इन, कॉंशिस मैं सबको एकी बात कहना चाहूंगी, हेल्थ का ख्याल रखना चाहिए, ज़ादा तेल वाला, ज़ादा शक्कर, ज़ादा मिठा, प्लीज, जब हम बिमार होते हैं, हमें बहुत भुगतना आता है, इस शरीर को बहुत ज़ादा, खाश मेरी माने, मिठारी जूलजरी है, कैंसर से, डाइबिटीस से, लो बीपी, हाई बीपी, कॉलस्ट्रॉल, ब्रेंट यूमर से, हर चीज एक साथ में आ गई है, जैसे मेरी जिंदगे में एक साथ में इतने दर्द आ गए हैं, ठूट पड़े हैं, आजमान भी रो रहा ह बस सबको इनक है, ना चाहूंगे कि हल्दी रहिए, जाधा जाधा सूप सलाट खाईए, आपके पैरेंट्स का अगर आभी नहीं शुरू किया है, तो शुरू कर दीजे, करेले के जूस, सारे जूस, ये इसलिए क्योंकि मैं मम्मी को पहले से देती थी, बट मम्मी नहीं प अब जब अकेडमी नहीं उपन होने वाला था, क्या उस बारे में भी पता था मुमी को? मेरा हजबर्ण है आदिल, मैं इसे बे इंतिहा प्यार करती हूं, जमीन आसमान फड़ जाए, मोझे मेरे हजबर्ण से कोई अलग नहीं कर सकता, सखम शांजिस आते हैं, जाते हैं, शादी कोई गुड़े-गुड़ी का खेल नहीं है, निखा करना, इसलाम खबूल करना, पती का प्यार पाना, ये मेरा हग है, मैं अपने पती से बहुत प्यार करती हूँ, वो मुझसे जुदा कभी नहीं हो सकते हैं, लोग जाहे कितनी भी खोशिश कर लें, टैंक यू मेरे सर पे बहुत स्ट्रेस टेंशन है, कि मैं फिर भी चट्टान की तरह स्ट्रेट खड़ी हूँ, हाथ पे डगमगा रहे हैं मेरे, मा बीमार है, बाहर मेरे साथ क्या हो रहा है, मैं ही जानती हूँ, मेरी फ्रेंड जानती है, राश्री जानती है, शायद मेरी जगे और कोई होगा, पता नहीं क्या हो जाएगा, लेकिन मैं विश्वास रखती हूँ, अल्ला में खुदा में इश्वर में, कि मैं एक मिट्टी की इंसान हूँ, और मेरे साथ, रात के बाद सुबह आईगी और सब कुछ अच्छा होगा, मेरे साथ, मेरे फैन्स है, आप लोग हो, माह का अशिरवाद है, मेरी शादी कोई थोड़ नहीं सकता, मेरा हस्बंड मुझे हमेशा प्यार करेगा और मैं उसे हमेशा प्यार करूँगी, प्लीज मुझे चोड़गे, आपको कुछ कहा है, आपकी दोक्तर से भी बात करते हैं, उना का हमेशा हमेशा प्यार के लिए अशिरवाद है, बाई मेरे जाएं Khalifaharan वो कंवा को में नहीं डांस करते उस पर रिस डाल पाई मेरी मा की तब出去 बहुत जाड़ उणर्ट्राब है कि इस बार में रिल डेल पाई लेकि मैं मैं विश्वास रखते हूँ कि आपके पठान सुपरिट जाएगी शारूप जी क्योंकि आपी ने मुझे लॉंच किया था आजो कुछ भी हूँ मैं शारूप जी आपी की देन है आप मुझे ब्रेक नहीं देते तो शायद मैं से बॉलिवुड में नहीं होती लेकिन इस हालत में भी हम कोशिश करेंगे कि एक ग्रिल डाले बनाके प्लीज पठान के आज एक ग्रिल बनाए कले ग्रिल बनाके कि शारूँग जी के लिए मैं पठान के लिए कैसे भी रील बना के में डालूंगी क्योकि मुझे विश्वास है शारूँग जी और सल्मान जी ने बहुत सपोर्ट किया हैं मुझे तो मैं रील बना के डालूँगे और उनकी फिल्म पठान शुपरिट है मा, मा, पठान को आशिरवाद दो, शारुप को आशिरवाद दो, उनकी फिल्म सुपरिट हो जाए देश के जनता सुपरिट कर देगी फिल्म में प्लीज